Hello students, map of India series का ये हमारा फिफ्थ वीडियो है और इस वीडियो में हम सीखेंगे कि किस तरह से हमें सॉइल टाइप्स जो हैं इंडिया के अंदर एग्जिस्ट करते हैं उनको रिप्रेजेंट करना है इंडिया के आउटलाइन मैप पर। तो सबसे पहले तो हम ये देखें कि आपके सिलेबस में कौन-कौन से सॉइल के टाइप्स हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला है हमारा माउंटेनियस सॉइल जो आपके सिलेबस में है, ठीक है। दूसरी है एलुवियल सॉइल, तीसरी है रेड एंड येलो सॉइल, चौथी है ब्लैक, फिर laterite soil and then arid soil. Arid soil नाम सुन के कंफ्यूज नहीं होना है। एरिड सॉइल का मतलब यहाँ पर डेजर्ट सॉइल से है, डेजर्ट सॉइल को ही उन्होंने एरिड सॉइल कहा है, ठीक है। अब चलिए बात कर लेते हैं कि हमें कैसे रिप्रेजेंट करना है। तो रिप्रेजेंट करने के दो तरीके हैं। सबसे पहले तो आप पेंसिल से रिप्रेजेंट करते हो, मैप को पेंसिल से फिल करते हो, तो आपको पैटर्न के थ्रू शेड करना है या फिर पेंसिल से शेड कर देना है, ऐसे ही जैसे नॉर्मल शेड किया जाता है, ठीक है। तो एक तो वो तरीका है कि जब आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप पेंसिल से शेड कर दोगे या पेंसिल से कोई पैटर्न बना दोगे। बट मैप को फिल करने का सबसे अच्छा तरीका है मैप के अंदर कलर्स का यूज करना। इसके दो फायदे हैं। एक तो कलर के यूज करने से हम चीज़ों को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। आपने देखा होगा सारे के सारे मैप जो होते हैं वो कलरफुल होते हैं, ठीक है। मैप जो देखे होंगे आपने वो ब्लैक एंड व्हाइट नहीं देखे होंगे, बहुत रेयर होते हैं ब्लैक एंड व्हाइट, अगर किसी ने फोटो कॉपी करा ली है तो। अदरवाइज सारे के सारे मैप कलर होते हैं। क्यों? कलरफुल मैप का पर्पस ये है कि हम चीज़ों को डिफ्रेंशिएट कर सकें। आपने टोपो शीट में भी ये पढ़ा होगा कि डिफरेंट डिफरेंट कलर्स यूज करते हैं, लेजेंड्स यूज करते हैं, ठीक है। तो कलर एक बेस्ट चीज़ है मैप में यूज करने के लिए। तो मैं भी रिकमेंड करूंगा कि आप कलर का यूज करें मैप को रिप्रेजेंट करने के लिए, पेंसिल को अवॉइड करें, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आप जो मैप देख रहे हैं ये भी कलरफुल है और ये है इंडिया का सॉइल मैप। इसमें वो सारी सॉइल रिप्रेजेंट की गई हैं जो कि इंडिया में है और ये मैप आपकी बुक में भी दिया होगा, ठीक है। बट फिर भी हम पढ़ रहे हैं क्यों? क्योंकि हम सीखना चाहते हैं कि हमें शेड कैसे करना है, हमें कैसे मार्क करना है, कैसे रिप्रेजेंट करना है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम ये देखेंगे कि क्वेश्चन किस तरह के आते हैं आपके सिलेबस में या आपके मैप के क्वेश्चंस जो हैं। तो क्वेश्चन कुछ ऐसे आएगा, जैसे मान लो हम एग्जाम्पल के लिए ले लेते हैं एलुवियल सॉइल। तो क्या आएगा? Name and shade the area of alluvial soil. आपको एक एरिया शेड करना है और एलुवियल सॉइल वहां पर नाम लिख देना है कि ये एलुवियल सॉइल है। अदरवाइज जैसे यहाँ पर ये इंडेक्स बना है तो आपको इंडेक्स बना देना है कि आपने इस तरह के कलर में, इस तरह के कलर में एलुवियल सॉइल को रिप्रेजेंट किया है, ताकि एग्जामिनर को क्लियर हो जाए कि एलुवियल सॉइल है ये, ठीक है। तो ये एक बेस्ट तरीका है। तो चलिए हम लोग ये सारी की सारी सॉइल एक बार देख लेते हैं कि इन्हें किस तरह से रिप्रेजेंट करना है। सबसे पहले हम बात करेंगे माउंटेनियस सॉइल की। इजी है, जो हमारा नॉर्दर्न हिली रीजन है, खासकर जम्मू एंड कश्मीर का, उसके बाद सिक्किम का और फिर अरुणाचल प्रदेश का कुछ एरिया जो कि आपके मैप पे दिया हुआ है, ये माउंटेनियस सॉइल का रीजन है और बहुत ही आसान है याद करना क्योंकि यहाँ पे माउंटेन्स हैं, इसीलिए यहाँ पर माउंटेनियस सॉइल भी है। ठीक है, तो आप कैसे, अगर क्वेश्चन आ जाता है तो आपको कैसे शेड करना है, आपको अगर आप कलर यूज़ कर रहे हो तब तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज अगर पेंसिल भी यूज़ कर रहे हो तो आपको क्या करना है, बस वो एरिया आपको पता होना चाहिए और आपको वहाँ पर जाके उसको एरिया को फिल कर देना है, पूरी तरह से फिल कर देना है कलर से, और फिर नीचे आपको इंडेक्स बना देना है कि हाँ भाई ये है हमारी माउंटेनियस सॉइल, जहाँ जहाँ पर भी है ये है और ये है हमारी माउंटेनियस सॉइल। क्लियर। दूसरा हमारा एक लार्ज एरिया है एलुवियल सॉइल का। क्लियर। तो एलुवियल सॉइल कैसे रिप्रेजेंट की जाए, क्योंकि ये बहुत सारी जगह पर फैली हुई है, कोई एक इसका जगह नहीं है, कंसंट्रेटेड नहीं है ये। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। तो एलुवियल सॉइल को रिप्रेजेंट करने के लिए हम एक अलग कलर यूज कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल हम ये कलर ले लेते हैं। एलुवियल सॉइल कई सारी जगह है, आपके कोस्ट पर एलुवियल सॉइल है, आप यहाँ पर देखोगे ये, ये पूरा एरिया एलुवियल सॉइल का है। ठीक है, ये माइनर एरिया है जहां पर एलुवियल सॉइल मिलती है। मेजर एरिया कहाँ है हमारा? मेजर एरिया हमारा ये है, दिस, ये हमारा मेजर एरिया है जहां पर एलुवियल सॉइल मिल रही है, ये, ठीक है, जिसे हम नॉर्दर्न प्लेन भी कहते हैं। तो इस तरह से आप अगर इस एरिया को फिल कर दोगे तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि हाँ भाई यहाँ पर हमारी एलुवियल सॉइल है। ठीक है, अगर आप ये इतना एरिया भी कर दोगे ना, ये जो मैं अभी अंडरलाइन कर रहा हूं, तो भी आपका आंसर ठीक हो जाएगा। ठीक है, बाकी अगर आप पूरा कर सकते हो तो वो तो बेस्ट है, उसमें तो आपको नंबर मिलने ही मिलने हैं। क्लियर। चलो आगे हम देखते हैं रेड एंड येलो सॉइल कहाँ है। तो आप मैप पे तो देख पा रहे हो कहाँ पर है, इसको भी आपको कैसे शेड करना है। अब देखो यहाँ पर रेड सॉइल एक बहुत बड़े एरिया में फैली हुई है और दो अलग-अलग पार्ट में। एक तो आप नॉर्थ ईस्ट में देखोगे, आ, कलर चेंज कर लेते हैं, एक तो आप नॉर्थ ईस्ट में देखोगे ये, ये जो एरिया है आपका ये रेड सॉइल का एरिया है। ठीक है, और उसके अलावा एक लार्ज एरिया है हमारा डेक्कन प्लेटू का, जो है डेक्कन प्लेटू का राइट साइड का एरिया, ये हमारा है रेड सॉइल का एरिया। ठीक है, इसको आप इस तरह से फिल कर सकते हो, ये हमारा रेड सॉइल का एरिया है ये, एंड this, ये पूरा का पूरा एरिया क्या है, रेड सॉइल का एरिया है। फिर हमारे पास बचती है ब्लैक सॉइल। ब्लैक सॉइल जैसा कि आप देख रहे हो, ब्लैक सॉइल को शेड करना क्या है, डेक्कन प्लेटू का जो हमारा लेफ्ट साइड का एरिया है वो खासकर कॉटन बेल्ट है, इसमें महाराष्ट्र आ जाता है हमारा, कर्नाटक आ जाता है, थोड़ा सा गुजरात भी आ सकता है या आ जाता है, वो है हमारा क्या, ब्लैक सॉइल का एरिया। उसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, उसको हम शेड कर देंगे इस तरह से।
ये है हमारा ब्लैक सॉइल का एरिया। अगर आप गुजरात का एरिया स्किप भी कर देते हो तो भी आपका आंसर सही माना जाएगा, अगर आपने इतना एरिया जो मैंने इन सर्कल किया है ये आपने शेड कर दिया तो। ठीक है, तो ये हो गया हमारा ब्लैक सॉइल। क्लियर। नेक्स्ट आता है हमारा एरिड सॉइल या डेजर्ट सॉइल। देखो डेजर्ट सॉइल आपको याद करने के लिए बहुत कॉमन सेंस की बात है। इंडिया में एक जगह है राजस्थान जहां पर थार का डेजर्ट है, ठीक है, तो वहां पर थार का डेजर्ट है और जहां पर डेजर्ट है वहां पर डेजर्ट सॉइल है। तो बहुत ही इजी है उसको रिप्रेजेंट करना। आपको जस्ट क्या करना है, डेजर्ट वाले एरिया में जाना है और बहुत छोटा सा एरिया है, इसको इस तरह से फिल कर देना है और ये हो गया हमारा एरिड सॉइल या फिर डेजर्ट सॉइल का एरिया। ठीक है, और अब आती है हमारी सबसे ज्यादा वर्सेटाइल लोकेशन वाली सॉइल जिसे हम कहते हैं लेटेराइट सॉइल। अब उसको रिप्रेजेंट करने के लिए हम ये पहले सारे के सारे कलर जो हैं वो मिटा देते हैं, रफ कर देते हैं, क्लीन कर देते हैं मैप को। अब क्या है, जो लेटेराइट सॉइल है ना वो पैचेस में है, उसका कोई एक एरिया नहीं है। ठीक है, वो अलग-अलग पैचेस में अलग-अलग एरिया के इंडिया में फैली हुई है। तो उसको देखते हैं कि किस तरह से रिप्रेजेंट किया जाए। तो देखिए लेटेराइट सॉइल आप देखोगे कि नॉर्थ ईस्ट का थोड़ा सा एरिया लेटेराइट सॉइल का है, पैचेस हैं बेसिकली ये। ठीक है, उसके बाद टुकड़ों में देखोगे आप कि इधर उड़ीसा में थोड़ा सा एरिया एलुवियल सॉइल का है, है ना, ये देखिए छोटे-छोटे पैचेस हैं। ओके, फिर तेलंगाना में थोड़ा सा आप देखोगे एरिया लेटेराइट सॉइल का है। उसके अलावा जो हमारा वेस्टर्न घाट है ना, वेस्टर्न घाट पे ये पूरा का पूरा एक बड़ा सा एरिया है जो कि लेटेराइट सॉइल का है। और मध्य प्रदेश में आपको थोड़ा सा एरिया लेटेराइट सॉइल का मिलेगा एंड आफ्टर that एक पैच राजस्थान में। तो आप देखो मैं सर्कल करके दिखाता हूं, एक ये एरिया है, एक ये एरिया है, ये and this one and this, ये कुछ एरिया है जहां पे आपको लेटेराइट सॉइल के पैचेस देखने के लिए मिलते हैं। तो इस तरह से आप शेड कर सकते हो, मार्क कर सकते हो जो भी क्वेश्चन आता है उसके अकॉर्डिंग। ठीक है, तो ये था हमारा सॉइल का मैप। हम सीख रहे थे कि कैसे हमें शेड करके रिप्रेजेंट करना है। क्लियर? तो this is all about, uh, today's video. Next video में हम मे बी पॉपुलेशन का मैप, uh, डिस्कस करेंगे, अदरवाइज कोई भी जो दूसरा मैप आपके सिलेबस में है वो डिस्कस कर सकते हैं। बट इस वीडियो के लिए बस इतना ही। तो आप प्रैक्टिस करते रहिए, पढ़ते रहिए। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में।